Hello friends, Ruby's cookbook में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे नीम पत्ता बैंगन का भुजिया। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट तो नहीं, पर बुरा भी उतना नहीं लगता। पर ये खाना बहुत ही हेल्दी है, खून को साफ करता है और diabetic वाले के लिए तो ये रामबाण है। ये एकदम सॉफ्ट वाले नीम पत्ता है। अब जब ठंड ख़त्म होता है तब छोटे-छोटे पत्ते आते हैं, तभी इसको खाया जाता है। तो देखिए, सॉफ्ट वाले पत्ते को इस तरह से हाथों से हम थोड़ा-थोड़ा करके छुड़ा कर रख लेंगे। डंठल से नीम पत्ता को छुड़ाना बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी आसानी से ये छूट जाता है। और इसे बनाने के लिए आप सॉफ्ट वाले ही नीम पत्ते लीजिएगा, तभी ये खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो देखिए, इस तरह से हमने सभी नीम पत्तों को छुड़ा कर ले लिया है। इसे इस तरह से तोड़ने के पहले ही हमने धो लिया था, आप बाद में भी इसे तोड़कर धो सकते हैं। एक कढ़ाई को गैस के ऊपर चढ़ा दिया है, इसमें एक चम्मच ऑयल डालेंगे और उसके बाद जो नीम पत्ता को हमने तोड़कर रखा था इसको इसमें डाल देंगे और मीडियम फ्लेम में इसको अच्छे से क्रिस्प होने तक भून लेंगे। जब तक ये भून रहा है तब तक हमने दो बैगन को लिया है, धोकर इसका पीछे का डंठल हटाकर इसको पतला पतला स्लाइस में हम काट लेंगे। इसे लंबा लंबा स्लाइस में काटने के बाद देखिए इस तरह से छोटा छोटा पीस में काट लेंगे। तो छोटा छोटा पीस में काटेंगे तो ये बहुत ही जल्दी भून जाएगा और सॉफ्ट भी हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से दो बैगन को हमने ये छोटा छोटा पीस में काट कर ले लिया है। इधर देखिए नीम पत्ता को भूनते हुए दो से तीन मिनट हो गया है, ये क्रिस्प हो गया है। तो इसे एक प्लेट में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा भूनने में टाइम नहीं लगता है। अब उसी कढ़ाई में हम डेढ़ चम्मच जैसा ऑयल डालेंगे। इसको हल्का सा गर्म होते ही कट किया हुआ बैगन को ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से चला लेंगे। तो देखिए इसको अच्छे से हमने चला लिया है। अब दो से तीन मिनट के लिए बैगन को ढककर हम पका लेंगे। तो देखिए दो से तीन मिनट के लिए बैंगन को हमने ढक दिया था, हल्का सा भून गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्का सा हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते हैं, बस नमक और हल्का हल्दी से ही इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक बार इसे अच्छे से चला लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए फिर से हम ढककर पका लेंगे। तो देखिए टोटल पाँच से छः मिनट हो गया है, बैगन अच्छे से भून गया है, ये सॉफ्ट भी हो गया है। तो अब हम इसमें भुना हुआ नीम पत्ता को ऐड कर देंगे और इसको एक से दो मिनट इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको भूनने के बाद इसे गर्मा गर्म ही सर्व करें तो ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो देखिए ये भूनकर तैयार है। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और सर्व कर कर दिखाते हैं। इसे सूखे चावल के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए हमने इसको सर्व कर दिया है। ये हेल्दी नीम पत्ता बैंगन का भुजिया का रेसिपी अच्छा लगा तो please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.